व्यूट्यूब जो है वह चारो इंडिकेटर एक साँ जलते हैं तब ही उनको है वो पर का जो में जिए आप उसको लूच कर सकते हो वो लूच करने के बाद आपको जो side का main screw है उसको पूरा निकालना है जो right में है right का screw निकालने के बाद और एक screw रहेगा left में वो भी आप निकाल सकते हो वो निकालने से आपका पूरा head lamp बहार आजाएगा जो main unit रहेगा head lamp का वो बहार आजाएगा अगर नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा और उपर का screw जो main screw है वो आप लूज कर लो तब ही आपका जो head lamp है बहार आजाएगा यही है वो switch जो मैंने purchase किया है 80 रूपीज में इस switch को install करना बहुत आसान है पीछे का दो screw लूज कीजे और जो जिदर चाहिए उदर आप अपने handle bar पे इसको install कर सकते हो as per choice as per your choice आप जिदर चाहिए उदर लगा लो और पीछे से दो screw tight कर दो screw पीछे से अच्छे से tight करना क्योंकि वो ही लेने होने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा switch की wire आप ऐसे निकालिए और उसको इदर से cut कर दीजिए cut करने के बाद आपको इसको 2-3 cm चीलना पड़ेगा चीलने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा ये है वो coupler जिदर हम लोग wire switch का wire install करने वाले हैं ये है वो first wire और ये है वो second wire आपको black wire ब्लैक वाले में ही डालनी है जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं वैसे ही कीजिए और दूसरी green wire जो है वो green वाले में डालिए जैसे आप उदर देख सकते हो वायर डालने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा आपको इसको बाद में आपको टेप से प्रॉपरली चिपका देना पड़ेगा क्योंकि ये हीले नहीं क्योंकि हमको फिर से ये कपलर अंदर दूसरे कपलर में डालना है ये male कपलर female कपलर के अंदर जाएगा ऐसे टाइट कर दीजिए आप टेप से और जो दूसरा कपलर है उसका female कपलर इसमें आप इसको इंस्टॉल कर दीजिए जैसे मैं अभी कर रहा हूं और इसको प्रेस कर दीजिए अधान गार है सब कुछ होने के बाद आप अपने हैजार लाइटस टेस्ट करके देखिये अगर वो चल रहे या नहीं लिए क मैं वीडियो जे जा हम प्टाम्ज आप प्रमच आप और सब्सक्राब के लिए प्रेट के लिए लगा को आप जा प्रमच वीडियो लिए पाल मीडियो आप ठीक है तुंका सागरें का दियो परेखों